तो जैसा कि आपको पता है, नेहा कक्कड़ की शादी हो चुकी है रोहनप्रीत से, और ऐसे में नेहा कक्कड़ ने कल सारे ही फैंस को फूल बना दिया कि नेहा कक्कड़ हो गई हैं प्रेग्नेंट, यानी कि दो महीने के अंदर नेहा कक्कड़ की प्रेगनेंसी सामने आने का सच क्या था, फैंस वाकई में बहुत ज्यादा शॉक्ड हो रहे थे। मगर इसके बाद से जब पता चली कि नेहा कक्कड़ का ये प्रेगनेंसी टाइप का कोई ऐसा गाना आया है, ख्याल रखिए कर देसी म्यूजिक फैक्ट्री पर ये 22 दिसंबर को अपलोडिंग होना है, और इस बात को सुनते ही फैंस ने लगातार ट्रोलिंग शुरू कर दी है। कुछ फैंस मजाक बना रहे हैं नेहा कक्कड़ का और कुछ फैंस तो हकीकत में ट्रोल कर रहे हैं। कुछ फैंस ये सब कह रहे हैं कि नेहा कक्कड़ तुम्हारे को शर्म आनी चाहिए, इस तरह की हरकत तुम सोशल मीडिया के ऊपर कर रही हो। वो लगातार फैंस के रिएक्शंस जो हैं वो सामने आते जा रहे हैं कि नेहा कक्कड़ को इस बात से शर्म आनी चाहिए, जिस तरीके से इसकी हरकतें सामने आ रही हैं नेहा कक्कड़ की, ये सब सोशल मीडिया पर क्या ड्रामा है करने का, ये सब चीज़ें बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए, स्पेशली प्रेगनेंसी को लेकर के। फैंस का, काफ़ी ज़्यादा शॉक्ड हो गए थे, बहुत परेशान थे फैंस कि आखिरकार ये हुआ तो क्या हुआ। बहुत सारे फैंस ने नेहा को अनफॉलो भी कर दिया है। इन सारी बातों को देखते हुए नेहा कक्कड़ को ये सब ड्रामा करना पड़ा बहुत ज़्यादा भारी। अब सोशल मीडिया पर ट्रोलिंग के निशाने पर नेहा कक्कड़ चढ़ी हुई हैं, तो फिलहाल सोशल मीडिया पर अभी नेहा कक्कड़ एक्टिव भी नहीं है कल से लेकर के अभी तक। बहरहाल ये थी वो पूरी बात जो मैंने आपसे यहाँ पर शेयर करी है। बने रहिए हमारे साथ अपडेट्स के लिए। अपडेट सामने आते रहेंगे, हमारा काम आपसे शेयर करना। सब्सक्राइब जिन्होंने इस चैनल को अभी तक नहीं किया है जल्दी से कर लीजिए ताकि आने वाली पल पल की अपडेट्स आपसे मिस ना हो सके।